आज मैं आपको इस video में haryana बोर्ड का class 12th का history सब्जेक्ट का 2021 का question paper सोल्व करवाऊंगा। 2021 का question paper आप ज़रूर सोल्व करें, क्योंकि अब जो आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं उनके ऊपर भी 2021 ही लिखा हुआ आता है। और आपको हमेशा अपने एग्ज़ाम से पहले haryana बोर्ड द्वारा लिए गए पिछले 2-3 सालों के question paper ज़रूर सोल्व करने चाहिए। इससे लगभग सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की आपकी तैयारी हो जाती है। अब मैं आपको पहला क्वेश्चन दिखाता हूँ। पहला क्वेश्चन है, मोहनजोदाड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका आंसर है सिंधु नदी। question paper मैंने पहले अपलोड कर दिया था, आप वहां से क्वेश्चन मिला सकते हैं, देख सक जिन्होंने video देख रखी है। दूसरा क्वेश्चन है, हड़प्पा संस्कृति के लोग किस धातु से अनभिज्ञ थे, यानी कि किस धातु के बारे में उनको नहीं पता था? तो इसका आंसर है लोहे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशाल स्नानागार कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है सिंध प्रांत के मोहनजोदाड़ो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, हड़प्पा सभ्यता का कौन सा स्थान haryana में है? तो इसका आंसर है राखीगढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मस मेगस्थनीज किस शासक के दरबार में मेहमान बनकर रहा? तो इसका आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका आंसर है चाणक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगम साहित्य क्या है? संगम साहित्य तमिल भाषा में 5वीं सदी ईसा पूर्व से दूसरी सदी के मध्य लिखा गया साहित्य है। इसकी रचना और संग्रहण पांड्य शासकों द्वारा मदुरै में आयोजित 3 संगम के दौरान हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाभारत का युद्ध किस स्थान पर हुआ था? इसका आंसर है कुरुक्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन, प्राचीनतम ग्रंथों के अनुसार शूद्रों का मुख्य कर्तव्य क्या होता था? तो इसका आंसर है प्राचीन ग्रंथों के अनुसार शूद्र का मुख्य कर्तव्य ब्राह्मण वाणी के तथा क्षत्रिय वर्ग की सेवा करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हस्तिनापुर गांव कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है भारत के उत्तर प्रदेश राज्य के मेरठ जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो उन, इसका आंसर है सिद्धार्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रा-, प्राचीनतम बौद्ध ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए? तो इसका आंसर है पाली भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी महावीर का संबंध डैश धर्म से है? तो इसका आंसर है जैन धर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह डैश में स्थित है? तो इसका आंसर है अजमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खालसा पंथ के संस्थापक डैश थे? तो इसका आंसर है गुरु गोविंद सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत कबीर की रचना डैश है? तो इसका आंसर है बीजक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु में शिव भक्तों को डैश कहा जाता था? इसका आंसर है नयनार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है? तो इसका आंसर है पद्मावत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुरान शरीफ डैश धर्म से संबंधित है? तो इसका आंसर है इस्लाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ का संकलन डैश ने किया, तो इसका आंसर है गुरु श्री अर्जुन देव जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का प्रथम राजवंश डैश था, तो इसका आंसर है संगम राजवंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश ईस्वी में तालिकोटा का युद्ध हुआ था, तो इसका आंसर है 25 जनवरी 1565 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के विजयनगर साम्राज्य के शासकों को डैश कहा जाता था, तो इसका आंसर है कर्नाटक कर्नाट साम्राज्य और पुर्तगालियों द्वारा विसनगर साम्राज्य कहा भी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारतीय राज्य डैश विजयनगर के समकालीन था, तो इसका आंसर है हम्पी हस्तिनावती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई, तो इसका आंसर है 1336 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुमायूं की पत्नी का क्या नाम था? इस क्वेश्चन का आंसर आपको मुझे बताना है कमेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिससे पता लगेगा कि आपने वीडियो देखी पूरी या नहीं। नेक्स्ट है, रैयत किसे कहा जाता है, कहा जाता था, तो इसका आंसर है किसान को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संथालों ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह कब किया, तो इसका आंसर है 1855 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सत्तावन ईस्वी की क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था, तो इसका आंसर है चर्बी वाले कारतूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, दस मई अठारह सौ सत्तावन में किस सैनिक छावनी में विद्रोह हुआ था, तो इसका आंसर है बैरकपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय मुगल बादशाह कौन था, तो इसका आंसर है बहादुर शाह जफर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने दांडी यात्रा कहाँ से आरंभ की, तो इसका आंसर है साबरमती आश्रम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरी चौरा की घटना कब हुई थी, तो इसका आंसर है 4 फरवरी 1922 को। पूना समझौता कब हुआ था, इसका आंसर है 24 सितंबर 1932 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे, तो इसका आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था, तो इसका आंसर है 7 सितंबर 1931। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो इसका आंसर है doctor B R Ambedkar. Next question है, भारत सरकार अधिनियम कब पास हुआ था, तो इसका आंसर है 1935 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की राष्ट्रीय भाषा क्या है, तो इसका आंसर है हिंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा संस्कृति के लोग किस पशु के बारे में अनभिज्ञ थे, तो इसका आंसर है घोड़ा। इस question paper के बड़े क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।